Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसी भी वेबसाइट को हम अपने ऐप में कैसे लोड कर सकते हैं, मीन्स WebView App कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो WebView App क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ न्यू प्रोजेक्ट पे। यहाँ से आपको एम्प्टी एक्टिविटी को सिलेक्ट करना होगा एंड नेक्स्ट बटन पे टैप करना होगा। इसके बाद आपको नेम दे देना है WebView App, मैं दे देता हूँ यहाँ से। यहाँ से आपको लैंग्वेज जावा सिलेक्ट करनी है, ओके। एंड जो भी मिनिमम एस टी के जो है वही उसको फिलअप करना है। इसके बाद आपको फिनिश बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे हम फिनिश बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है लोडिंग एंड ग्रेडल बिल्ड। तो हम वेट करते हैं ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है। यहाँ पे शो हो रहा है क्या scanning file to index, okay. तो अभी हम क्या करते हैं, एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में आ जाते हैं एंड यहाँ पे हम एक बटन को इम्प्लीमेंट कर देते हैं। अगर कोई भी यूजर यहाँ पे क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट WebView App में चला जाएगा। तो मैं यहाँ से चेंज कर देता हूँ कंस्ट्रेंट लेआउट को, इसको मैं चेंज कर देता हूँ रिलेटिव लेआउट में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने रिलेटिव लेआउट इंटर कर दिया है। हम टेक्स्ट व्यू को रिमूव कर देते हैं सबसे पहले एंड इसकी जगह हम इम्प्लीमेंट करेंगे बटन। तो बटन में आपको विड्थ दे देनी है one fifty D P and height दे देंगे हम सिक्सटी डी पी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बटन अभी शो हो रही है। इसके बाद आपको एंटर कर देना है एंड यहाँ पे आपको ऑन क्लिक यूज कर देना है। मीन्स अगर इस बटन पे कोई क्लिक करता है तो हम दूसरे पेज में चले जाएंगे, इसलिए हमने यहाँ पे ऑन क्लिक दे दिया है। यहाँ पे आपको नेक्स्ट लिख देना है। इसके बाद आपको एंटर कर देना है। यहाँ से आपको टेक्स्ट लिख देना है नेक्स्ट। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे नेक्स्ट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे टेक्स्ट शो हो रहा है नेक्स्ट के नेम से। हम इसको आईडी डिफाइन कर देते हैं, ID at the rate ID button. इसको अगेन एंटर करना है एंड यहाँ से आपको इसको सेंटर में लेके जाना है, इसलिए हम क्या करेंगे layout center in parent true कर देंगे एंड इसको क्लोज कर देना है जो भी बटन है, क्योंकि अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। यहाँ पे जो हमने ऑन क्लिक यूज किया है उसको हम मेन एक्टिविटी डॉट जावा में लेके जाएंगे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसको सिलेक्ट करना होगा, इस बल्ब पे क्लिक करना होगा एंड ये जो दिख रहा है आपको create next view in main activity, आपको इस पे सिलेक्ट कर देना है। आप देख सकते हो अभी हम ऑन क्लिक में आ चुके हैं। अभी आपको यहाँ पे कोड लिखना है इंटेंट का, तो मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ intent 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 is equal to new intent. जिस एक्टिविटी में है उस एक्टिविटी का name means main activity dot this comma जिस एक्टिविटी में हमें जाना है मीन्स WebView एक्टिविटी।
dot class and इसको सेमी कॉलम से क्लोज कर देना है। तो अभी हमने यहाँ पे कोई भी एक्टिविटी क्रिएट नहीं की है WebView एक्टिविटी, तो हम थोड़ी देर में इसको भी क्रिएट कर देंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट एक्टिविटी यहाँ से पास कर देंगे, स्टार्ट एक्टिविटी एंड इंटर्न को यहाँ से पास कर देना है। तो मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ इंटर्न को एंड हम यहाँ पे एक एक्टिविटी क्रिएट करेंगे WebView एक्टिविटी। तो इसको कॉपी करना होगा, यहाँ से right click, new activity, empty activity and activity name दे देना है आपको WebView एक्टिविटी एंड इसके बाद आपको फिनिश बटन पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो जैसे हमने फिनिश किया यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो चुका है एंड थोड़ी देर में ग्रेडल बिल्ड भी फिनिश हो जाएगा। तो अभी हम क्या करते हैं, एक्टिविटी WebView में आ जाते हैं एंड यहाँ पे हम कोड एंटर करेंगे, मीन्स यहाँ पे हमें कोड लिखना होगा WebView App का। तो यहाँ से आपको सबसे पहले WebView सिलेक्ट करना होगा। तो मैं सबसे पहले इसको चेंज कर देता हूँ कंस्ट्रेंट लेआउट को रिलेटिव लेआउट में। इसके बाद आपको यहाँ से WebView एक्टिविटी के नीचे आ जाना है एंड यहाँ से आपको ये जो दिख रहा है कम्प्लीटली इसमें हमें WebView को सिलेक्ट करना होगा। तो मैं सबसे पहले यहाँ से एरो दे देता हूँ एंड सिलेक्ट कर देता हूँ WebView एंड हमें पूरी जगह चाहिए इसलिए हम मैच पेरेंट मैच पेरेंट करेंगे विड्थ एंड हाइट एंड इसको हम एक आईडी डिफाइन कर देते हैं, ID at the rate ID web view. इसके बाद आपको एंटर कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कम्प्लीटली WebView पूरे पेज में आ चुका है। अभी हमें इसका जावा कोड एंटर करना होगा, तो इसलिए हम चले जाते हैं WebView एक्टिविटी में। सबसे पहले तो हम जो WebView हमने डॉट एक्सएमएल फाइल में डिफाइन की है उसको हमें यहाँ पे डिफाइन अगेन करना होगा जावा फाइल में WebView WebView. तो देख सकते हो अभी हमने WebView नेम दे दिया एंड यहाँ पे हम डिक्लेयर कर देंगे इसको web view is equal to find view by I D R dot I D dot जो भी हमारा आईडी था हम यहाँ से पास कर देंगे। जैसे कि यहाँ पे WebView था इसलिए हम यहाँ पे पास कर देंगे WebView. ओके, तो अभी हमने इसको डिक्लेयर कर दिया है। अभी हमें एक प्रोग्रेस डायलॉग को यूज़ करना होगा। जैसे कोई यूज़ करेगा, मीन्स अगर कोई यूज़र आएगा तो सबसे पहले नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेगा, इसके बाद वो डायरेक्ट WebView पेज में तो चला जाएगा, बट उससे पहले लोड होने से पहले हमें एक प्रोग्रेस शो होना चाहिए। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्रोग्रेस डायलॉग को सिलेक्ट करेंगे। Progress dialog, progress dialog is equal to progress dialog dot show एंड यहाँ से आपको पास कर देना है, जिस एक्टिविटी में है उस एक्टिविटी को पास कर देना है web view activity dot this comma and यहाँ से आपको पास कर देना है, जैसे क्या शो होगा लोडिंग, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टेक्स्ट में लोडिंग एंड इसके बाद हम कॉमा दे देंगे एंड यहाँ पे पास कर देंगे ट्रू एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है। इसके बाद हमें अगर कोई प्रोग्रेस डायलॉग पे क्लिक करेगा तो वहाँ पे कुछ भी परफॉर्म नहीं होना चाहिए, इसलिए हम क्या करेंगे, progress dialog dot set cancelable false हम पास कर देंगे। ओके, तो अभी हमारा ये कोड हुआ प्रोग्रेस डायलॉग के इसमें। अभी हमें WebView को भी लोड करना होगा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एंटर करेंगे web view dot get setting dot set JavaScript enable and यहाँ से आपको पास कर देना है ट्रू एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है। इसके बाद अगेन आपको यहाँ से एंटर करना है और यहाँ पे एंटर कर देना है web view dot get setting dot load. सबसे पहले हम पास कर देंगे set load with override mode, क्या पास करना है, यहाँ से आपको ट्रू पास कर देना है क्योंकि हमें ये बुलियन में पास करना है, इसलिए हम पास कर रहे हैं true. Again web view dot get setting dot set window view port, यहाँ से अगेन आपको पास कर देना है ट्रू। ये होने के बाद अभी हम क्या करेंगे, अगेन WebView को डिक्लेयर करेंगे set view set web view client, यहाँ से आपको मेथड सिलेक्ट कर देनी है पूरी कम्प्लीटली WebView क्लाइंट की। इसके बाद आपको यहाँ से एंटर कर देना है एंड सेमी कॉलम से इसको पास कर देना है। ओके, तो अभी हमें यहाँ पे दो मेथड इंप्लीमेंट करना होगा, एक हमें पास करना होगा। तो सबसे पहले हम मेथड सिलेक्ट करने के लिए क्या करेंगे, कंट्रोल ओ प्रेस कर देंगे एंड यहाँ से हम एक मेथड पास कर देंगे should overload URL loading. Okay, जो आपको टॉप में दिखाई दे रही है वही आपको सिलेक्ट कर देनी है। मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट कर देता हूँ एंड ओके बटन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी जो भी मेथड है should override URL loading का यहाँ पे मेथड आ चुका है। अगेन हमें एक मेथड यहाँ पे इम्प्लीमेंट करनी है, तो इसके लिए हम यहाँ से एंटर करेंगे एंड यहाँ पे हम कंट्रोल ओ करेंगे एंड यहाँ से आपको पास, पास कर देना है ऑन पेज फिनिश।
तो आप देख सकते हैं ये जो मेथड है इसको यहाँ से सिलेक्ट करनी है, इसलिए हम ओके क्लिक कर देंगे। इसके बाद इसको हम बैक कर देंगे एंड इसको भी सेम हम इसको रिमूव कर देंगे। तो अभी हम क्या करते हैं, यहाँ से प्रोग्रेस डायलॉग को शो कर देते हैं। Progress dialog dot show view dot जो भी यूआरएल पास करेंगे हम उसको लोड करना होगा, इसलिए view dot load URL and यहाँ से आपको पास कर देना है जो यूआरएल है। आप देख सकते हैं जो यूआरएल है उसको हमने यहाँ पे पास कर दिया। इसके बाद आपको रिटर्न ट्रू कर देना है। ये होने के बाद अभी ऑन पेज फिनिश, अगर पेज फिनिश हो जाता है तो क्या होगा, जो भी प्रोग्रेस डायलॉग रहेगा वो फिनिश हो जाएगा, मीन्स डिसमिस हो जाएगा। तो इसलिए प्रोग्रेस डायलॉग डॉट डिसमिस। तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली WebView का जो भी कोड होता है वो हमने पास कर दिया। यहाँ से हमें यूआरएल को भी पास करना होगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ web view dot load URL and यहाँ पे स्ट्रिंग है। तो हमें इस स्ट्रिंग में क्या एंटर करना है, जो भी हमारी वेबसाइट रहेगी। जैसे कि मैं अभी गूगल पे चले जाता हूँ एंड गूगल की जो भी कोई भी हमें यूआरएल मिलता है हम यहाँ पे उसको पेस्ट करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी हम गूगल में आ चुके हैं। तो मैं यहाँ से फ्लिपकार्ट को सिलेक्ट कर देता हूँ। जो भी फ्लिपकार्ट की यूआरएल है इसको हम कॉपी कर लेंगे। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर लेता हूँ एंड लोड यूआरएल में इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसको कम्प्लीटली पेस्ट कर दिया। अभी हम इसको रन करके देखेंगे, बट यहाँ पे एरर शो कर रहा है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कौन सा एरर है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने मैसेज में यहाँ पे ट्रू पास कर दिया है, तो इसलिए यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो हमें क्या करना है, मैसेज में क्या पास करना है आपको, प्लीज़ वेट। तो मैं यहाँ पे स्ट्रिंग प्रोवाइड कर देता हूँ डबल डॉट से एंड यहाँ पे पास कर देता हूँ प्लीज़ वेट एंड कॉमा दे देना है एंड यहाँ पे आपको जो भी बुलियन वैल्यू है वो पास कर देना है ट्रू। तो आप देख सकते हो अभी कम्प्लीटली जो भी एरर था हमारा रिजॉल्व हो चुका है। अभी आपको मैनिफेस्ट फाइल में जाना है एंड यहाँ से आपको परमिशन दे देनी है इंटरनेट के एंड एक्सेस नेटवर्क स्टेट की। तो uses permission internet and same uses permission network state. तो अभी हमें कोई भी इंटरनेट का वर्क नहीं है, इसलिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। अभी आपको रिसोर्स फाइल में जाना है, वैल्यूज़ में जाना है and string sorry theme dot XML में जाना है एंड यहाँ से आपको जो डार्क एक्शन बार दिखाई दे रहा है इसको यहाँ से रिप्लेस कर देना है नो एक्शन बार में। थीम डॉट एक्सएमएल नीचे भी हमको प्रोवाइड कर देना है नो एक्शन बार।
तो अभी हमारा कम्प्लीटली जो भी कोड का है वो वर्क हो चुका है। मैं आपको सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। अगर कोई यूज़र आएगा नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेगा, इसके बाद वो रिडायरेक्ट हो जाएगा web view activity dot class में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमने क्लास इंप्लीमेंट किया है वही यहाँ पे शो हो रहा है। ओके, इसके बाद यूज़र इस एक्टिविटी में जाएगा तो उसको जो भी फ्लिपकार्ट का यूआरएल हमने पास किया था वो वहाँ पे शो हो जाएगा। तो अभी हम सभी फाइल को क्लोज कर देते हैं एंड हम ऐप को रन करके देखते हैं कि हमारा ऐप कम्प्लीटली वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं सबसे पहले अभी मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर देता हूँ android studio के साथ।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है Oppo R M X eight one one. Okay, तो अभी मैं रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लॉन्च सक्सीड का मैसेज आ चुका है एंड ग्रेडल बिल्ड भी फिनिश हो चुका है। एंड मोबाइल डिवाइस में हमारा आप देख सकते हो नेक्स्ट का भी बटन शो हो रहा है, जो कि हमने एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में इंप्लीमेंट किया था। ओके, आप देख सकते हो जो नेक्स्ट बटन है वही यहाँ पे शो हो रही है। तो जैसे हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा WebView एक्टिविटी का पेज ओपन हो जाएगा। मैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक करके देखता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे लोडिंग शो हो रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे लोडिंग इंप्लीमेंट किए थे टेक्स्ट व्यू में, इसलिए वो शो हो रहा है। एंड आप देख सकते हो अभी फ्लिपकार्ट का जो भी होम पेज है ओपन हो चुका है, क्योंकि हमने यहाँ पे यूआरएल वही पेस्ट किए थे। तो आई होप गाइज अभी आपको कम्प्लीटली समझ में आएगा कि किसी भी ऐप में WebView को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना, हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।